आप सभी को मैं अपनी इस वीडियो में UGC NTA NET की प्रिपरेशन के लिए बेहतरीन टिप्स बताऊंगी, आपको स्ट्रेटजी बताऊंगी, जिससे क्या है आपका एक ही बार में एग्ज़ाम क्वालिफाई हो जाए। तो ये जो मैं स्ट्रेटजी बताऊंगी आपके सभी सब्जेक्ट के लिए महत्वपूर्ण होने वाली है। मेरा जो net है वो क्वालिफाई है history में। तो देखिए आप कैसे एग्ज़ाम को क्रैक कर सकते हो, क्या आप स्ट्रेटजी फॉलो कर सकते हो, तो ये मैं आपको अभी अपनी इस वीडियो में बताऊंगी। तो देखिए सबसे पहले मैं आपको बताऊंगी, आप किसी भी एग्ज़ाम को अगर क्वालिफाई करना चाहते हो तो उसके लिए आपको सबसे पहले जो सिलेबस होता है उसका प्रिंट आउट रखना बहुत ज़रूरी है। आपके पास एक हार्ड कॉपी होनी बहुत ज़रूरी है सिलेबस की, कि कहाँ से जो है आपके एग्जामिनर क्वेश्चन पूछना चाहते हैं या पूछेंगे। तो देखिए जैसे कि आप सभी जानते हैं जो NTA NET का एग्ज़ाम है ना, उसमें टू पेपर होते हैं, ठीक है, दो पेपर उसमें लिए जाते हैं। तो जो पहला पेपर है वो जनरल होता है, जिसमें दस यूनिट होती हैं, सभी सब्जेक्ट के लिए वो सेम रहेगा। दूसरा जो पेपर होता है आपका वो होता है सब्जेक्ट स्पेसिफिक, ठीक है। तो आप फर्स्ट पेपर के लिए जो है तैयारी करते हो, कौन सी बुक बुक इम्पोर्टेंट रहेगी, तो मैं आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में अगर आप की डिमांड होगी तो मैं आपको बता दूंगी, ठीक है। तो इसके लिए आप क्या कर सकते हो अपने एग्ज़ाम को क्वालिफाई करने के लिए, जैसा कि आप सभी को पता है एवरी सिक्स मंथ जो है ये एग्ज़ाम कंडक्ट करवाया जाता है, साल में ये दो साल, साल में दो बार ये आता है। पहला जैसे कि मैंने बताया सिलेबस, सिलेबस आपके पास होना बहुत ज़रूरी है। प्रिंट आउट निकाल लीजिए, एक दो बार सिलेबस को ज़रूर पढ़ना। <coughs> एवरी वीक है जो आपको सिलेबस रीड करना <coughs> सॉरी बहुत ज़रूरी है, ठीक है। जिससे क्या है आप सिलेबस को समझ जाओगे। पहली बार किसी भी चीज़ को आप पढ़ते हो, बुक्स को पढ़ते हो तो आपको समझ में नहीं आती, थर्टी परसेंट आती है, लेकिन एक दो बार आप दो उसको पढ़ते तो आप अच्छे से उसे समझ पाते हो ना, आप एक तरह से लर्न वो चीज़ें आपको हो जाती हैं। दूसरी बात आती है आपकी study meterial की, कि आपकी आपका जो study meterial है, जो रिसोर्स, वो क्या होने वाले हैं इस एग्ज़ाम की प्रिपरेशन जर्न वो आपके जर्नी में, ठीक है। तो देखिए आप ऑथेंटिक बुक का सिलेक्शन करें इसमें, क्योंकि आप ये एक नेशनल लेवल का बड़ा एग्ज़ाम है, एक बड़ी टीचिंग पोस्ट के लिए आपका एग्ज़ाम है, आप लेक्चरर बनने जा रहे हो, है ना, उसके लिए आपको डेप्थ में नॉलेज होना बहुत ज़रूरी है अपने सब्जेक्ट के, क्योंकि आप रिसर्च वर्क भी इसमें करने वाले हो। तो इसमें क्या है, आपको ऑथेंटिक चीज़ें उठाकर लानी है, ऑथेंटिक ऑथेंटिक जो है मटेरियल आपके पास होना बेहद ज़रूरी है। तो आप सिलेक्टेड यानी कि मटेरियल का सिलेक्शन जब करते हो तो बेस्ट बुक्स का करो और कम बुक्स का करो, यानी बहुत ज़्यादा मार्केट में उसकी क्या है, बहुत ज़्यादा बुक्स अवेलेबल है, तो सभी बुक्स उठाकर घर नहीं लाने, मेन मेन बुक रखो आप। जैसे कि मेरा history में एग्ज़ाम क्वालिफाई है, तो जैसे कि मैं एंशियंट history अगर मैं पढ़ना चाहूँगी, history ऑफ एंशियंट प्राचीन भारत का itihas, तो उसके लिए बहुत सारी बुक्स आती है। लेकिन मैं इस पार्ट के लिए दो बुक्स को ज़रूर मैं चुनती हूँ, क्योंकि एक बुक से काम चलने वाला है नहीं, तो ठीक है, एक बार रीडिंग करने के लिए और दूसरा आपका जो फैक्चुअल क्वेश्चन आता है उसके लिए भी आपको अलग से बुक देखनी पड़ेगी, यानी कि कॉन्सेप्ट भी आपका जो क्लियर होना चाहिए और आपके फैक्चुअल क्वेश्चन भी आपको उससे संबंधित आने चाहिए। तो आप अपने सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग रिव्यू देखकर आप अच्छी सी बुक ले सकते हो, ठीक है। फिर आप उसके क्या थर्ड नंबर पे आपको नोट्स बनाना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। जैसे आप रीडिंग करते हो, आप स्टडी कर रहे हो प्रिपरेशन के दौरान, तो आपको जो इम्पोर्टेंट चीज़ें लगती है, जैसे आप एक दो बुक से पढ़ रहे हो, जहाँ से भी आप पढ़ रहे हो वहाँ से कुछ चीज़ें नहीं निकल कर आ रही है, तो आपको नोट्स बनाना बहुत ज़रूरी है। थर्ड नंबर पे मैं बात करूँगी पी वाई क्यू की। पी वाई क्यू भाई बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं, पी वाई क्यू बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं आपके एग्ज़ाम का। अगर 50% आप जो है सिलेबस को कवर करते हो, यानी कि 50% सिलेबस नहीं, अगर आप सिलेबस को कवर कर लिया, आपने पढ़ लिया, आपका कंटेंट रेडी है, आप तैयार हो, तो वो आपकी हो गई 50% प्रिपरेशन। लेकिन 50% प्रिपरेशन आपके करवाए गए पी वाई क्यू और जो आपके मॉक टेस्ट है, जो आपकी प्रैक्टिस है। पी वाई क्यू देखने बहुत ज़रूरी है। जैसे मार्केट में Kiran are Gupta, youth publication, बहुत सारी आपकी प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की जो है बुक्स आपकी अवेलेबल है। तो जो सी आपको अच्छी लगे देखने में, वो जिसका रिव्यू जो अंडरस्टैंड आपको हो, जिसकी लैंग्वेज आप खरीद सकते हो, परचेज कर सकते हो। तो पी वाई क्यू में क्या होगा, जैसे मैं अपने history से ही बताती हूँ, मैंने history ऑफ एंशियंट मैंने पढ़ा, उसका मैंने स्टोन एज कवर कर लिया, फिर आपका वैदिक सिविलाइजेशन और मैंने इंडस वैली सिविलाइजेशन जो है ए, मैंने उसको वहाँ से पढ़ लिया, ठीक है। तो यानी कि जैसे ए, ए, मैं आपको बताती हूँ, जैसे कि मैंने स्टोन एज, फिर इंडस वैली सिविलाइजेशन और बाद में मैंने वैदिक सिविलाइजेशन अपना कवर किया। तो मुझे एक पर दो चार सालों में एक बार घूम लेना चाहिए, नज़र मार लेनी चाहिए क्वेश्चनों पर कि कैसे क्वेश्चन इस पोर्शन से जो है, पार्टिकुलर टॉपिक से जो है पूछे जा रहे हैं, कि मैं ठीक डायरेक्शन में प्रिपरेशन कर रही हूँ या मैं नहीं कर रही, ठीक है। या आप एंशियंट को भी पूरा पढ़कर वापस जो पी वाई क्यू को देख सकते हो।
मैं तो ये कहूँगी आप पीवाईक्यू को प्रिपरेशन करने से पहले देखिए और बाद में तैयारी के दौरान आप भी उसमें देखते रहिए और तैयारी के बाद भी आप उनको सोल्व कीजिए। इससे क्या होगा, क्योंकि देखो अगर पीवाईक्यू आप कर रहे हो क्वेश्चन भी सेम ही रहेंगे जितनी बार आप करो, किसी भी ईयर का एग्ज़ाम चेंज तो होने वाला नहीं है, लेकिन उससे क्या होगे आपके नज़रों में वो क्वेश्चन उतर जाएंगे, आप उनको अच्छे से समझ जाओगे, आपको जानी पहचानी चीज़ें लगेगी। एकदम एग्जामिनेशन हॉल में आप जो है ना तो आपका एग्जामिनेशन हॉल का प्रेशर रहेगा, ना आप ऐसे एक तरह से कंफ्यूज होगे कि ये चीज़ें मेरे सामने नई आ गई, ठीक है। तो मेरे कहने का मतलब आप अच्छी तरह से समझ पाओगे कि कैसे प्रश्न पूछे जाते हैं, आप पहले से ही तैयार रहोगे। तो मैंने बात की सिलेबस की, सबसे पहली बात मैंने सिलेबस की, दूसरी बार मैंने बुक्स वगैरह study meterial की आपको की। study meterial आपका लास्ट तक वही होना चाहिए, अगर कुछ चीज़ें आप बदल भी रहे हो तो उनको आप एक नोट्स टाइप में बना लीजिए, ठीक है, जिससे क्या है आपको एक ऐसी चीज़ मिल जाएगी लास्ट टाइम में रिवीजन करने के लिए, जो आप के इधर उधर नहीं भटकना पड़ेगा कि मैंने कहाँ से पढ़ा था। आप एक रजिस्टर में ये सभी आप अपना रखिएगा, लास्ट आपके टाइम में जो आपकी प्रिपरेशन में हेल्प करेगा, रिवीजन में हेल्प करेगा। जैसे कि आप पीवाईक्यू लगा रहे हो, एमसीक्यूज़ को सोल्व कर रहे हो, तो उसमें क्या होगा, जो कंटेंट आपका अच्छे से कवर नहीं, दोबारा जाके उसमें झांक लेना, यानी कि लंबा रास्ता आपको तय करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, छोटे से ही आपको रास्ते से जो है काम आपका निमट जाएगा अच्छे से। तो उसके बाद आपको प्रैक्टिस करनी है, जितनी प्रैक्टिस आपसे हो सके उतनी प्रैक्टिस आप इसमें कीजिएगा, ठीक है। आप मन लगा के आप नियम से आप जो है आपने अच्छे से तैयारी की है तो आप अच्छे से प्रैक्टिस कीजिएगा, मॉक टेस्ट लगाइएगा, ठीक है। तो पहले सिलेबस study meterial है, तीसरा पीवाईक्यू, फोर्थ मैं कहूँगी आपको प्रैक्टिस अच्छे से करनी है, ठीक है। जितनी रिवीजन भी साथ करते रहिए जो आपने सिलेबस किया और साथ में प्रैक्टिस करते रहिए, दोनों चीज़ें आपके साथ भी चल जाएगी तो आपकी अच्छे से तैयारी हो जाएगी। बस यही एक छोटा सा तरीका होता है पढ़ने का। तो अब बात आती है आपको टाइम कितना देना है। आपको फर्स्ट पेपर के लिए मैं कहूँगी, जैसे आपका फर्स्ट पेपर होता है तो आपको टू से थ्री आवर डेली देने ही देने हैं, ठीक है। टू भी दे सकते हो, थ्री भी, यानी कि क्वालिटी स्टडी आपको देनी है। क्वांटिटी में भले ही थोड़ा बहुत फ़र्क आ जाए, लेकिन स्टडी क्वालिटी करनी है, अकॉर्डिंग टू आपको सिलेबस करनी है, ठीक है। दूसरा आपका जो अपना स्पेसिफिक जो सब्जेक्ट है, आपका सब्जेक्ट स्पेसिफिक आप प्रिपरेशन कर रहे हो, आपका जैसे history, पॉलिटिकल साइंस जो भी है, तो उसके लिए आपको कम से कम चार घंटे, चार से पाँच घंटे आपको देने की ज़रूरत है। चार भी दे सकते हो, पाँच भी, छः भी। तो मैं सभी बच्चों को ध्यान में रख के बताती हूँ, जो जॉब कर रहे हैं उनको कम लगता है और जो पढ़ाई कर रहे हैं तो छः सात दे सकते हो, ठीक है, तरीके से आप दे सकते हो। कुल मिलाकर मिनिमम अगर बात करूँ आपको पाँच घंटे और मैक्सिमम बात करूँ तो नौ दस घंटे आप जितना पढ़ सको आप पढ़ लीजिए, लेकिन क्वालिटी स्टडी करनी है, ज़बरदस्ती पढ़ाई नहीं करनी है, मन लगाकर आपको पढ़ाई करनी है। इससे क्या होगा कि आप एग्ज़ाम के लिए अच्छे तरह से तैयार हो जाओगे कि एक तरह से कहते हैं ना, युद्ध में जाने के लिए आपको सारी कलाएँ आपने सीख ली।
आप युद्ध में मार नहीं खाओगे। आप क्योंकि पहले से तैयार हो कि मेरे साथ क्या हो सकता है, कैसे मैं जो मेरे को क्वेश्चन आएंगे और कैसे मैं सोल्व करूँगा, यानी कि मेरा दुश्मन कैसा है, ठीक है, मुझे पता है कि उसको कैसे मुझे हराना है। तो यही चीज़ें सब है ना, आप पहले से चीज़ों को समझ ही जाओगे। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो ज़रूर लाइक कीजिएगा, मोटिवेशन मिलता है। सब्सक्राइब कीजिएगा चैनल को, और वीडियो अगर आप शेयर कर सकते हो तो शेयर भी कर दीजिएगा। नेक्स्ट अगर आप बुक के रिगार्डिंग कुछ प्रश्न आपके होंगे तो मैं एक वीडियो आपके लिए बना दूंगी, ठीक है, फर्स्ट पेपर के लिए भी। धन्यवाद।